तो आईए इस कोर्स के ओप्चिक्टिवस को समझते हैं सबसे पहला सवाल कि यह कोर्स किसके लिए बनाया गया है यह कोर्स स्टुरेंट्स, वर्किंग मैं और वुमन और मौझूदा आंथ्रप्रिनर्स के लिए बनाया गया है यह कोर्स उन लोगों के लिए भी है जो कुछ नया सीखने की चाहा रखते है हाउस वाइफ्स जो अपना छोटा बिजनिस शुरू करना चाहती है और ऐसे लोग जो आंथ्रप्रिनर्शिप की दुनिया के बारे में जानना चाहते है और जल्दी अपना कारोबार शुरू करना चाहते है फिर दूसरा सवाल यहां आता है कि यह कोर्स किस बारे में है यह कोर्स विशेश रूप से इंडिया की मास पॉपुलेशन को सोच कर हिंदी तथा इंगलिश भाषा में बनाया गया है ताकि वह अपना बिसनिस शुरू कर सके और इसे चलाने में सक्षम बने यह कोर्स इंफिमाक सोलुशन्स द्वारा बनाया गया है जो खुद इंडिया में एक गवर्मेंट प्रिकगनाई स्टार्टप है इस कोर्स के माध्यम से हम आपको उन शेक्त्रों से परिचित कराएगे जो इस आंथ्रपिरिनियल सफर में आपको काम आएगे जैसे कि हम समझेगे स्टार्टप्स में लीगल स्ट्रक्चर के महत्व को एक आइडिया को कैसे जनरेट किया जाता है और उसकी वैलिडेशन प्रोसेस मिनिमम वाइबर प्रोड़क्ट बिसनेस मॉडल कैन्वास मार्केटिंग के बेसिक कंसेप्स इन्वेस्टर को आइडिया पिछ करने का तरीका और बिसनेस फाइनेस अब आते हैं हम हमारे तीसरे सवाल के पास यह कोर्स आपको क्यों करना चाहिए जैसे कि हमने पहले भी समझा आपके बिसनेस को कुशलता से चलाने के लिए आपको उससे संबन्दित बातों की जानकारी होना जरूरी है यह कोर्स आपको स्टार्टप और आंथ्रिप्रिनर्शिप के अलग-अलग पढ़ाओं के बारे में परिचित कराएगा इन पढ़ाओं से भलीभादी परिचित होने के बाद आपको अपने बिजनेस को तेजी से चलाने में सपश्टता मिलेगी और हमारा आखरी सवाद यह है कि यह कोर्स आपकी किस प्रकार से मदद करेगा स्टार्टप या आंथ्रिप्रिनर्शिप के शुरुआदी समय में हमें काफी सारी बाते नहीं बता होती और इसलिए हम गलतिया करते हैं पर इन गलतियों से बचने के लिए हमें जरूरत होती है एक सही शिक्षा की और इसलिए हमने इस कोर्स में अलग-अलग activities, business templates, question answers और case studies का समावेश किया है इन सभी के द्वारा आप अपने business को सफल बना सके यही हमारा लक्ष होगा